जस्टिस नाथुलापति वेंकट रमन्ना ने सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ले ली है। हमारे देश के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने रमन्ना जी को नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ दिलवाई। वो देश के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं। उनसे पहले मुख्य न्यायाधीश रहे जस्टिस एस ए बोबड़े का कार्यकाल खत्म हो गया है। रमन्ना 26 अगस्त 2022 तक सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में काम करेंगे। आइए बात करते हैं कौन है justice N V Ramana. Justice Ramana का जन्म 27 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को अविभाजित आंध्र प्रदेश के कृष्णा ज़िले के पोन्नावरम के एक किसान परिवार में हुआ था। जस्टिस रमन्ना कॉलेज के दिनों में छात्र राजनीति से जुड़े थे, जिन्होंने कुछ समय तक पत्रकारिता भी की। सन उन्नीस सौ तिरासी में वकालत शुरू करने वाले रमन्ना आंध्र प्रदेश के एडिशनल एडवोकेट जनरल रहने के अलावा केंद्र सरकार के भी कई विभागों के वकील रहे। 2000 में वह आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट के स्थायी जज बने। साल 2014 में सुप्रीम कोर्ट में अपनी नियुक्ति से पहले वह दिल्ली हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश थे। नमस्कार दोस्तों।